हेलो गाइज, विल्कम टू इग्जेक्ट वे, आज का ये वीडियो है सामान्य ग्यान यान के जेनरल साइंस पे, और जो सबसे महतुपूर्ण प्रस्न है, वो लिया जा रहा है, लगातार लिया जा रहा है, और ये आपका उसी में नॉमा सेट है, देखिए एक्जायम में बह करके आपको दिया जा रहा है, बहुत अच्छा feedback मिला है, बहुत लोगों का ये demand है, काफी लोगों ने ये भी कहा है कि उसे English में भी बनाया जाए, जैसे यहां पे आपको English और Hindi दोनों में मिलता है, वैसे आपको वहां पे भी मिले, तो उसके लिए आप बिलकुल निश्च and departing trains, the whistle heard is, प्रसन हिंदी में एक railway मंच पर खरा एक व्यक्ती सुनता है, ट्रेनों के आगमन और प्रस्थान CT, क्यों? CT सुनाई देती है, ऐसा क्यों होता है, तो आपको options है, E, the same in both the cases in all respects, मतलब दोनों मामलों में सभी मामले में समान नता, आपको option B है, the whistle heard is of higher intensity when train arrives, मतलब उच्तर pitch होता है, जब train आती है, आपका option D है, of higher pitch when train departs, मतलब train निकलती है, तो pitch उच्तर होती है, आपको अपना answer नीचे comment करके बताइए, तो इसका सही answer है, C, of higher pitch when train arrives, तो चलिए अब next question की तरब बढ़ते हैं, अब ये बहुत ही important question है, आपका दूसरा प्रसन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, होलोग्राफी जे technique of, होलोग्राफी किस चीज की technique है, आपका options है, ए रिकोर्डिंग अ पर्मनेंट सार्प, टू डाइमेंशनल ब्लैक और वाइट और मल्टी कलर फोटोग्राफ, मतलब एक अस्थाई त्री आयामी काले और सफेद या बहु आयामी त यानि कि रिकोर्डिंग एक स्थाई त्री आयामी काले और सफीर तस्वीर लेना, या फिर डी रिकोर्डिंग ए पर्मनेंट थ्री डाइमेंशनल फोटोग्राफ और गिवन सिंगल कलर और मल्टी कलर, यानि कि रिकोर्डिंग अस्थाई त्री आयामी रिकोर्डिंग किसी दिए गए सिंगल रंग या फिर मल्टी कलर की तस्वीर होलोग्रामी किसकी टेक्नीक है आपके options आपको यहाँ पे मिल गए है आपका अंसर है तो चली अब next question की तरफ बढ़ते हैं आपका तीसरा प्रसन आपके स्क्रीन पे यह रहा एन आइस ब्लॉक विट पीस ओफ लीड इंबेड़ इन इट फ्लोट्स इन वाटर इफ आइस मेल्ट्स दी वाटर लेवल विल बी इसे हिंदी में समझ लेते हैं लीड के टुकरिये के साथ एक बर्फ ब्लॉक पानी में तैर यह बर्फ पिघलता है तो पानी के स्तर में क्या फर्क आपको देखने को मिलेगा इसको ऑप्शन है वाटर लेवल राइज यानि की पानी का स्तर ऊपर बढ़ जाएगा आपको अपना आंसर जरूर बताना है नीचे कमेंट करके बताएए आपका सही आंसर है बी फॉल्स य यानि की वाटर लेवल नीचे गिर देगा तो आपका चौथा प्रसना आपकी स्क्रीन पे यह रहा दिवेलोसिटी ओफ हीट रेडियेशन इन वेक्यूम इस वेक्यूम में गर्मी विकरन की गती क्या होती है आपके ऑप्शन से एकुल टू टू टैट ओफ लाइट यानि की प्रकास के बराबर होती है यानि की प्रकास की तुलना में कम होती है या फिर सी ग्रेटर दैन दैट ओफ लाइट यानि की प्रकास की तुलना में ज्यादा होती है ग्रेटर होती है या फिर डी इकुल टू टू टैट ओफ साउंड यानि की धोनी के बराबर होती है आपका स पर गियर पहिया बनाने के लिए उप्यों की जाने वाई प्लास्टिक सामगरी क्या है आपके उप्संस है ए पॉलिस्टर्स बी नाइलोंस सी बैकलाइट यह फिडी पॉलिस्टरीन इसका सही आंसर है बी नाइलों तो चलिए अब नेक्स्ट कोश्टन की तरफ बढ़ते हैं तो एक से पांच आपका फिजिक्स का कोश्टन था छे से दस आपका केमेस्ट्री का कोश्टन रहेगा और उसके बाद ग्यारा से पंद्रा आपका बायो के कोश्टन रहेंगे तो आपको इसी सेट में तीनों चीज की प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी तो चलिए अब कोश्टन की तरफ बढ़ते हैं यह आपका च्छथा प्रस्ण आपके स्क्रीन पे यह रहा हूँ डेवलप्ट हाइड्रोजन बंब यह बहुत ही इंपॉर्टन कोश्टन है बहुत ज्यादा इंपॉर्टन कोश्टन इसका अंसर सबके ज़रूर आने चाहिए हाइड्रोजन ईके किस ने विक्सित किया आपके ओप्शन से एए वर्नर वन ब्राउन बी जे रॉबर्ट ओफें घीमर याफिर सी एडवर्ड टेलर तेलर याफिर डी सैम्यूल कोहन हाइड्रोजन बं का अविश्कार किस ने किया विक्सित तोड़ा सूचिया इसका सही आंसर है शी एड there are two electrons in the same orbital they have, जब एक ही कक्छा में दो electron होते हैं, तो उनके पास क्या होता है, आपका options है, A, same spin, B, opposite spin, C, same opposite spin, या फिर D, no spin, आपका option हिंदी में, एक ही spin, B, विपरित spin, C, सामान या विपरित spin, या फिर D, no spin, कोई भी spin नहीं, तो इसका सही answer है, साथ का B, विपरित spin, opposite spin, चलिए अब next question की तरब बढ़ते हैं, तो आपका आठवा प्रसन आपकी screen पे ये रहा, ये question में एक बार और और भी जो आपका general science पे video बनाया था, उसमें समझाते हुए ये question आपको बताया था, I hope अभी आप सब का सही answer निकले, galvanization is the process of, मतलब जस्ती करन, एक process होता है, एक तरीका होता है, किस चीज़ का, आपके options है, E, deposition of zinc on iron, मतलब लोहे के बरतन पर zinc की परत या जमाओ, B, deposition of tin on iron, यानिकि लोहे पर tin का जमाओ, या फिर C, deposition of copper on iron, यानिकि लोहे पर तामबे का जमाओ, या फिर D, deposition of aluminum on iron, यानिकि लोहे पर aluminum के जमाओ, जस्ती करन, यानिकि galvanization क्या है, तो इसका सही answer है, E, deposition of zinc on iron, iron के जो utensils हो, या फिर जो भी सामगरी होता है, उस पे जो आप zinc का परत लगाते हो, जो आप अपने घर में देखते हो, आपका जो लोहे का gate रहता है, या फिर लोहे का आपका खिटकी पर जो आप जंगला लगाते हो, उसमें जो आप देखते हो, अस्तर करते हो, आप थोड़ा सा brownish रहता है, वो जो आप अस्तर करते हो, उसी को ही galvanization कहा जाता है, वो एक zinc का परत होता है, जो iron पर लगता है, ताकि उसे resting से बचाया जा सके, यानि कि जंग लगने से बचाया जा सके, तो चलिए अब next question की तरफ बढ़ते हैं, तो आपका नॉमा प्रसन आपके screen पे ये रहा, fermentation of milk to curd is due to, दही के लिए दूद की किन वन इस कारण से है, आपके options है A, Mycobacterium, B, Staphylococcus, C, Lactobacillus, D, Yeast, जो आपका दूद है, वो जो दही बनता है, वो किस के कारण बनता है, आपके options यहाँ पे दिये हुए हैं, आपको इस नहीं में से answer करना है, तो सबेरे सबेरे दही जो खाते हों, उनको तो इसका answer जरूर से बताना है, तो इसका सही answer है, C, Lactobacillus के कारण होता है, तो चलिए अब next question के तरफ बढ़ते हैं, तो आपका दसमा प्रस्ण आपके screen पे यह रहा, आपका प्रस्ण हिंदी में किस carbonic yogic त्वारा सभी तेलों को ग्यात किया जाता है, आपके option से A, carbohydrate, B, protein, C, hydrocarbon, या फिडी, easter, अगर आपको थोड़ा समय लेना होता हो answer करने के लिए, तो pause कर दीजे वीडियो को, और अच्छे से सोचिए, question आपके screen पे रहता है, और आपना answer नीचे comment section में जरूर डालिए, मैं ज्यादा देर का pause नहीं ले सकता हूँ, क्योंकि समय बहुत फालतू का बरवाद होगा, तो चलिए आप अपना answer नीचे comment करके जरूर बताइए, इसका सही answer है, C, hydrocarbon, अभी तक आपने physics के के देख लिए, और chemistry के देख लिए, अब आपको बायो के देखना है, 11 से 15 आपका बायो का question है, तो 11 मा प्रस्न आपके screen पे ये रहा, in the eye, color vision is affected by presence of, ये आपके exam में भी आपको जरूर पता है, कि रिल्वी के exam में color vision को लेकर के बहुत बरापंगा होता है, तो color vision किस के कारण होता है, आखों में किस चीज के presence के कारण होता है वो जरूर समझ लिजे, आखों में रंग की दिरिष्टी किसके उपस्थिती से प्रभावित होता है, आपके option है, A, crowide coat के कारण, B, scaloretic coat के कारण, C, rods के कारण, या फिर D, cones के कारण, तो इसका सही answer है, D, cones, चलिए अब next question के तरफ बढ़ते हैं, तो आपका बार्मा प्रस् साधित करने में, आपके options है, A, rolling, B, drying, यानि कि सुखाना, C, fermenting, यानि कि किन वन, या फिर D, withering, तो इसका सही answer है, C, fermenting, चलिए अब तेरवा प्रस्न आपके screen पे ये रहा, dehydration in human body is caused due to the loss of मानव शरीड में निरजली करण के कारण क्या होते है, आपके options है, A, vitamins, B, salt, C, hormones, य या गया हुआ है, आप एक बार pause कीजिए, अच्छे से समय लीजिए और अपना answer जरूर कीजिए, तो इसका सही answer है, पानी के कमी से dehydration होता है, मानो सरीर में निरजली करण, पानी के कमी से होता है, तो चलिए अब next question के तरव बढ़ते हैं, तो आपका 14 हमा प्रस्न आपके screen आपके ये रहा हुच अब the following is the largest living bird, निमलिखित में से कौन सा सबसे बरी जिवित पक्षी है, आपके options है, A Eagle, B Peacock, C Ostrich, या फिर D Kiwi, आपके options हिंदी में A Eagle मतलब क्या होता है, बांज, या फिर गरूड, अब डायलोग भी सुने होगे, चीते की रफतार, बांज की नजर और बाजी राओ के टैलेंट पे संदेह नहीं करते, कभी भी मात देती है, तो वही वाला Eagle है, यहाँ पर वही वाला गरूड है, बाज है, आपका option B है, पिकॉक यानकी मोर, C सुतरमुर्ग यानकी ओस्ट्रिच, D की वी, तो इसका सही आंसर नीचे कमेंट करके ज़रूर ब बताना है, कौन सा स्टेटमेंट आपका सही है, वह आपका बताना है, आपके option A है, एग इस फर्टिलाइज़ इन दी यूटरेस, यानकी अंडे को गर्वसे में निसेचित किया जाता है, B है, इम्ब्रो कम्प्लीट इट्स डेवलप्मेंट इन दी टेस्ट ट्यूब, यान आपका D है, एग इस फर्टिलाइज़ आउटसाइड मदर्स बॉड़ी, यानकी अंडे को मा के सरीर के बाहर निसेचित किया जाता है, टेस्ट यूब बेबी को लेकर कि ये प्रस्न है, बहुत जादा important question है, इसका answer जरूर आप याद रखिए, बहुत बार question के पूछा गया है, अलग-अलग exam में पूछा गया, इस question को निश्चित तोर पर याद कर लिजेए, तो इसका सही answer है, C, imbio is placed in uterus after two months, imbio गर्वसे में दो महिनों के बाद रखा जाता है, टेस्ट यूब बेबी के case में, तो I hope आपने सही answer करा होगा, नीचे अपना सभी question का answer जरूर कीज है, और फिर से इस video में, फिर से इस बार को, इस test को लीजिए, और नीचे comment कीजिए, फिर देखे कि आपने, अपने में सुधार करा है कि नहीं, इस तरीके से अगर session को interactive लोगे, अगर आप खुद को इस तरीके से इस्तेमाल करो चीजों को तो वो ज्यादा फाइदा करेगा इतनी आसान भासा में, इतनी structural way में मैं आपको समझाया हूँ, उन वीडियो को जाकर के जरूर देखिए, reasoning के भी set आपको लगातार मिल रहे हैं, उन set के साथ अपनी reasoning को बहतर कीजिए, आने वाले वीडियो में आपको और सारे reasoning के set मिलेंगे, जिसमें आप और भी अच्छे approaches देखोगे, जिससे आप कम से कम से कंड में reasoning को complete कर लो, maths के भी वीडियो लगातार आपको मिलते रहेंगे, जो कि आपको exam में बहुत फाइदा कराएगा, और वो बिल्कुल trick based होगा, तो उन सारी lessons के साथ अच्छे से जुनने के लिए channel को जरूर subscribe कर ले, और साथ ही ये bell notification जरूर प्रेस कर ले, बहुत लोग का कहना है को इनको notification नहीं मिलता है, तो bell notification जरूर प्रेस कर ले, आगे क्या देखना है, कौन-कौन से topic पर आपको questions चाहिए, कौन-कौन से topic पर आपको videos चाहिए, वो सारी चीजों को जरूर बताइए, आप आपके comment section में जो भी आपका demand र आपके comment बादाएद साथल, आपको जरूर बताइए, क्या दूर बताओज को जिरूर, आपके comment से topic बाद़ए, आपके comment बताएए, क्या दोवादाए, मैं पर आतावाद